जवाशा में पर्जापत जी के यहां पे यह नाग आया हुआ था तो इसको कोब्रा नाग केते हैं यह नाग भोजन की तलाश थी कि कोई मिलेगा इसका भोजन है मेंडेकोर ची हुआ और गोईडिया का भोजन है चीप कली तो यह भोजन के लिए तलाश में था कि कोई भोजन मिलेगा अपन को तो अभी कुछ नहीं मिला इसको यह सर्प कोब्रा केते हैं इसको यह काट ले तो यह समझ लो कि आट मिनिट के अंदर आदमी को काबू कर लेता है आदमी को काबू करने के बाद में क्या करता है जिसे अपना यह अपना धर्म निभाता है असली नाग काटने में नियाथ कम काटता है और काटने के उपरां मेरे तंतकाल फोन लगाओ यह आदमी दाइक बेंस आदमी मनुष किसको काट ले तो आट मिनित के अब दी तो उसके आंकान लिली पड़ी जा और आप्रोश लिजा वने और हुना तो कम लागी दा जो बहुत तो कम दीजा थारी कम और उसके उपरां तो कोई एलाज ने चलता है पज़बली रांटर क गतिए पज़बली फज की ने तो तल्त काल मेरे प्सट लगा ने में क्या होगा कि राथ मिलती रहेगा में मंतरुंण्य ने में में उसको तुझन लेगा तो रात मिलती रहेगा क्योंकि करका हुआ कवि बचिता नहीं नागिन क्या रिच्ग जाती हो ऑधी फणी कोब्रा बुजंग मोर निलम ना यह से करके नो परकरगी जात होती है तो यह पूब्रा यह असली नागे काटने में कम आता है और काटने के बाद में बचता ही कम है मेरे फोन लगेगा तो उसको रात मिलती आएगा लेकिन मंतरने के कोई पेसे नहीं लगेंगे हुआ वह पिलाने के कोई पैसे लगेंगे सिर्फ पखर ने के 800 रूपे लगे और वह उभी गुरुमाज का दुना चलता है नारान का दुना चलता है उसके लगторов होता है तो हुए करने होगा तो में करहां लेकिन बली अस्पताल ले जाँ कहीं पर ले जिए सकते हैं कहीं रोकना नहीं तो और रागी में घूंग जाऊंग वहां जानवर नहीं आएगा तारीक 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 और देखने वाला फोन लगायागा तो चार गंटा ती जानवर जाएगा और अधमी भी डरता है जानवर तो मेरे फोन लगाया मैं आया हरियोम आश्रम से और आखर के मैंने पकड़ा यह मेरे आद में चेशाथ बीट लंबा कोब्रा नागे असली यह असली नागे तो मेरा नंबर है